अब तक आपने फॉन पर मैसेज या कॉल आने पर फॉन की स्क्रीन में कलर बदलते देखे होंगे या नोटिफिकेशन पर लाइट चलते देखी होगी लेकिन दुनिया टेक्नलोजी के साथ भविश्य में कदम रख रही है और इस भविश्य की दुनिया में केवल फॉन की स्क्रीन पर कलर नहीं बदलेगा बलकि पूरा का पूरा फॉन ही कलर बदल लेगा सुदने में थोड़ा साइन्स फिक्षन मुवी जैसा लग रहा होगा आपको लेकिन ऐसा सच में हो रहा है दरसल चीनी कमपनी वीवो एक नया कॉंसेट डिवाइस लेकर आ रही है कमपनी ने फॉन के कैमरा और स्क्रीन में बदलाव करने की बजाए इसके डिवाइस में इनोवेशन किया है वीवो ने फॉन के बैक पैनल पर लेक्ट्रो क्रोमिक ग्लास लगाया है जो अलग-अलग कलर दिखाता है इस ग्लास का इस्तमाल कॉल, मैसेज और एप नोटिफिकेशन के बारे में यूजर को अलर्ट करने के लिए किया जा सकता है कमपनी इस नए इनोवेशन का इस्तमाल फॉन को सुन्दर बनाने के लिए भी कर सकती है इतना ही नहीं, कलर बदलने वाले ग्लास के फंक्शनल बेनिफिट्स भी हैं जीएसेम अरीना की एक रिपूर्ट के मुताबिक, चीनी शोशल मीडिया साइट विबो ने एक वीडियो शेयर किया है वीडियो में कॉंसेट डिवाइस पर पूरा बैक पैनल एलेक्ट्रो क्रोमिक ग्लास से बना दिख रहा है इससे फॉन को एलेक्ट्रोनिकली अपना कलर बदलने में मदद मिलती है वीडियो में देखा जा सकता है कि नीले कलर के शेड़ वाला डिवाइस अपने आप सफेद कलर में बदल जाता है रिपोर्ट के मुताबिक, कमपनी शुरुआती तोर पर इसका इस्तमाल नोटिफिकेशन फीचर के लिए कर सकती है फॉन के कलर शिफ्टिंग नेचर का इस्तमाल, कॉल, मैसेज, एप नोटिफिकेशन और अन्य नोटिफिकेशन के बारे में यूजर को सूचित करने के लिए भी किया जा सकता है इसके लावा इसे थीम के अधार पर कलर बदलने के लिए बनाया भी जा सकता है गौर करने वाली बात ये है कि फॉन के पीछे केवल इसकी पारदर्शिता बदल सकती है वास्तविक कलर नहीं आपको बता दे कि वीवो पहली कंपनी नहीं है जो इस तकनीक पर काम कर रही हो वन प्लस भी साल की शुरुवात में CES 2020 शो में इस टेक्नलोजी का प्रदर्शन कर चुकी है वन प्लस ने अपने कॉंसेट वन डिवाइस के लिए एक एलेक्ट्रो क्रोमिक ग्लास कवर ड्रेपलफ किया था मैकलेरन के साथ इसके लिए साजेदारी भी की गई वीवो के विप्रीत वन प्लस ने पूरे रेर पैनल की वजाए फॉन पर रेर कैमरो को छिपाने के लिए कांच की एक छोटी पट्टी का प्रियोग किया वीवो के मुताबिक वर्तवान में वेटरी लाइफ और पर्फॉर्मेंस पर इस तक्नीक के प्रभावों को देखने के लिए टेस्टिंग की जा रही है अगर सब ठीक रहा तो भी वो वास्तव में अगले साल तक प्रिमियम फॉन के साथ इस नई तक्नीक को लॉंच कर सकती है